दोस्तों आप सभी का आपके चैनल में एक बार फिर से बहुत स्वागत है आपका भार है आज हम बात करने वाले हैं कि इन कुछ बातों को अगर आप जान लेंगे तो बहुत सी चीज़ आपकी क्लियर हो सकती है कि यह जो समय चल रहा है इस समय में आपको कहीं सारी परिशानि होगी कहीं सारी तक्लिप हो रही होगी और बहुत सी चीज़ आप जीवन में फैस भी कर रहे होंगे क्योंकि हालाती कुछ ऐसे हैं तो कुछ बाते आप जान लेंगे तो बहुत से समस्या है आपकी समाधान हो सकती है चैनल को दी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब् पहली और मुख्य बात है ब्यापार के दृष्टी कौन से और मैंने ब्यापार पर एक अलग सब वीडियो भी बना के रखा है कि ब्यापार में जो हानी की कलपनाई की जारी जो नुकसान की कलपनाई की जारी है उस पर आप इतना ध्यान ना दे उसके पिछे कारण ये है कि ऑब अब आपनी जल्दया व्यापार में अच्छा ग्रोध कर पाएंगे भार निकरबाएंगे पहली बात दूसरी बात है कि आप अपने व्यापार की तासीर को अपनी व्यापार को बहुत अच्छे से हैंडल करना जानते हैं तो उन योग्जताओंको पूरा उपयोग ले अपने पास जो भी मानोगों का रिसोर्सेस है या जो भी चीज़े उनका पूरा उप्योग करें और फाइदा आप कमा सकते हैं दूसरी बात है विवाद आम पत्तिसादी ये चीज़े इसके लिए आप टा लेना कि अगले साल करें या दो साल बात अभी बीस लोग पांच लोग जितने भी लोगों का अपके एरिये में छूट है आपको उन लोगों के साथ जाके विवाद को कर ले इससे दो फाइद है पहला तो आपका खर्ज बच जाएगा दूसरी बात है कि ये जो सिच्वेशन है ये लंबे वक्त तक चलेगी और हम साधी ब्याँ इनको टालेंगे नहीं कि पहले ही शादी होना बड़ा टफ काम है फिलाल अभी हो रही है तो उसे कर ले जल से जल जो भी पांच लोग दो लोग जाकर शादी करने के लिए सरकान ने चूट दी हुई है वो गाइडलाइन को फ आर्थी खाला तक के खरा हुए तो कोई मदद भी नहीं करेगा कि सभी के हाला जो आर्थी के वो फिलाल क्योंकि हर व्यक्ति को अपने दो वक्त के गुजारे के लिए सोचना पड़ता है तो यह बिल्कुल कतेई ना करें जो वाजीब खर्चें वही करें वो धनको संरक्ष वहार का तभी करें और नहीं अनुबह हो गहुत बिल्कुल लोगों के उपरी उपरी चीजे चल रही है तो बिल्कुल व्यापार ना करें इसमें आप साउधान हो जाएं है और दूसरी मुण बहुत कि लोगों के भेकाओं में ना आए dangerous कर ले उसके बाद कोई कदम चान लोग हैं यह हने वाले चार महेने चांचे मैंदे जितने भी टाइम मे इसमें चीज्चा आपको वह करना होगी और इन चीजिजा करेंगे काम करेंगे दिन से बहुत अच्छे से बात आप आएंगे और किसी भी फ्रोड में किसी भी चीज में आपको फसना नहीं है चाहे जो भी हो थोड़ा वेट करें अगर बिजनेस भी करना है थोड़ा रिसर्च करें फिर बिजनेस करें छोटी सुरुवात करें चाहे ठेला लगाना पड़े है च्छोटा कोई से भी काम करना पड़े वो जरूर करे इसमें कम इंवेस्मेंट हो इमानदरी का काम हो वो बिल्कुल करें इश्वर उसमें आपको तरक्की देगा और इश्वर की यही इच्छा समझ के कोई भी काम हो आप चाहे कितने पड़े लिखे हो उसमें प्र झाल झाल